Everyone, welcome back to this channel. तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम इस तरह के सवाल को सॉल्व करना सीखेंगे। हम इस तरह के सवाल को कैसे सॉल्व करते हैं, कैसे बनाते हैं, तो आज के इस वीडियो में बस यही सीखना है। देखिए, इस तरह के सवाल को सॉल्व करने से पहले मैं आपको कुछ कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग को algebra के कुछ फॉर्मूले अगर याद नहीं है तो प्लीज़ आप उन्हें जाके पहले याद कर लें, ठीक है। अगर याद है तो फिर ओके ओके। हम जो इस सवाल को सॉल्व करने के लिए फॉर्मूले यूज करने वाले हैं वो फार्मूला है ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होगा। अगर याद है तो फिर ठीक है, वरना नहीं है तो मैं बता दे रहा हूँ। ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ठीक। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus B square minus two A B, ठीक। ए माइनस बी का होल स्क्वायर यही होता है, square plus B square minus two A B. तो इसी की मदद से हम इस सवाल को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आप देखो यहाँ पे है सवाल में टू एक्स का square minus three y square in इस पूरे का whole square plus twelve x square into y square, ठीक है। तो आप इस टू एक्स स्क्वायर को ए मान लो, ठीक है ना, और ये इस पूरे को बी मान लो, इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, और ए माइनस बी का होल स्क्वायर के फॉर्मूले पर इसको बैठा दो, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने फार्मूला में क्या देखा था, ए स्क्वायर था, ठीक। तो ए स्क्वायर मैंने इसको ए माना है तो इसका स्क्वायर लिखना पड़ेगा इसे। तो यहाँ लिखेंगे टू एक्स स्क्वायर, ये पूरे ए है और इसका स्क्वायर होता है पूरे का, यानी कि ए स्क्वायर, ये पूरा ए हुआ, इसका स्क्वायर किया। उसके बाद सूत्र में प्लस आता है, प्लस दिया। उसके बाद ये पूरे बी है तो बी स्क्वायर की जगह इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, तो थ्री वाई स्क्वायर का होल स्क्वायर, ठीक। उसके बाद माइनस होता है फार्मूला में टू ए बी, तो टू तो फार्मूले का हो गया, ए की जगह ये पूरा होगा क्योंकि मैं इस पूरे को ए माना है, तो two x square into B होता है, तो बी की जगह ये पूरा होगा थ्री वाई स्क्वायर, बाकी जो इसमें है उसको लिख दो आप, प्लस ये twelve x square y square, okay. यहाँ तक तो आप समझ गए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे है टू एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर, तो यहाँ आप देख लो टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा फोर, ये तो ठीक है, ठीक है ना। एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर है तो इसका क्या होगा, आपने अगर घात घातांक करनी पढ़े होंगे तो उसमें पढ़े होंगे कि अगर पावर का स्क्वायर मतलब पावर का पावर है तो पावर पावर में गुना हो जाता है, तो एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर है तो इन दोनों पावर में गुना हो जाएगा, ठीक ना। तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स और इन दोनों का गुना, यानी कि एक्स पे पावर हो जाएगा फोर, ठीक। फिर आगे बढ़ेंगे तो प्लस इसी तरह इसका भी करना है, तो ये तीन का स्क्वायर हो जाएगा नाइन, और यहाँ पे वाई स्क्वायर है तो इसका हो जाएगा वाई पावर फोर माइनस यहाँ पे हो जाएगा दो गुनी दो एक्स स्क्वायर इंटू तीन एक्स वाई स्क्वायर, तो ये दो दूनी चार थी बारह, ये तो हो गया बारह। उसके बाद एक्स स्क्वायर होगा, फिर वाई स्क्वायर हो जाएगा, और बाकी ये बारह x square y square, okay. यहाँ तक भी आप समझ गए। फिर आगे बढ़ते हैं। आप यहाँ कुछ देख रहे होंगे कि ये माइनस बारह x square y square plus बारह एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ये एक माइनस में है एक प्लस में है, तो बेशक सी बात है यहाँ तो ये कट ही जाएगी, तो इसको और इसको आप कैंसिल कर दो। अब जो बचा वो इसका आंसर हो गया, ठीक। बचा कितना, फोर एक्स पे power four plus nine y पे पावर फोर, तो ये हो गया इसका आंसर। सॉल्व करने के बाद इतना ही आया, ठीक।
तो आई होप यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद सच्ची में आई हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक कर लेना एंड फ्रेंड को शेयर कर देना ताकि वो भी सीख सके, ठीक है। तब तक के लिए बाय, थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, love you all, okay.